सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? वेलकम है आपका हमारे YouTube channel our study Adda पे, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो कर दें।
कर दिया सर जी, बताइए।
So friends, ready to move, let's go. बिना ही कुछ देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज के वीडियो में हम जानेंगे कि जो वाइट फंगस ब्लैक फंगस के बाद आया है खतरनाक वाइट फंगस COVID-19 की तरह, जो कि दोस्तों फेफड़ों पे हमला करता है, और हम जानेंगे किन्हें ज़्यादा खतरा है। तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर में हमारा देश चल रहा था, जिसमें कि गिरावट आने से थोड़ी राहत हमें मिली थी कुछ दिनों में। लेकिन दोस्तों, ब्लैक फंगस जो कि आजकल ज़्यादा चर्चे में है, वो कहर बरपाना शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स, यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र सहित और भी कई हिस्सों में ब्लैक फंगस तेज़ी से पैर पसार रहा है। इस इन्फेक्शन में सरकार और जनता की चिंता को और बढ़ा दिया है और अब धीरे-धीरे एपिडेमिक का रूप ले रही है। यही वजह है कि देश में कई राज्यों में ब्लैक फंगस को महामारी घोषित भी कर दिया गया है। ब्लैक फंगस की चिंता कम नहीं हुई थी कि अब वाइट फंगस केस भी सामने आने लगे हैं। जी हाँ दोस्तों, वाइट फंगस वाइट फंगस के बाद अब कोविड रिकवरी के वक्त वाइट फंगस की खतरा भी मंडराने लगा है। मीडिया रिपोर्टर्स के अनुसार बिहार में तमाम लोग वाइट फंगस का शिकार हुए हैं। बताया जा रहा है कि वाइट फंगस जो है ब्लैक फंगस से ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि क्या होता है वाइट फंगस और इसके सिम्टम्स क्या-क्या हैं, कैसे इसे पहचानें। तो दोस्तों, अब हम देखेंगे कि हमें सावधानियां क्या लेनी चाहिए। दोस्तों, ब्लैक फंगस में ब्लड शुगर लेवल को कम करना ज़रूरी है। डायबिटीज़ के जो मरीज हैं अपना शुगर लेवल चेक कराते रहिए। साथ ही दोस्तों, ये आप ध्यान दीजिएगा कि आप स्टेरॉयड बिल्कुल भी ना लें। अगर ज़्यादा ज़रूरी है तो डॉक्टर से कांटेक्ट करें।